जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, सफ़ेद कपड़े में हल्दी का तिलक लगा के ये चार चीज़ें रख के माता काली के नाम से इस जगह रख दो, उसी समय कोई भी एक काम आपका सिद्ध होगा। जी हाँ भक्तों, आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ जो है माँ काली का उपाय। यदि आप इस उपाय को करते हैं तो आपके दस काम हो, बीस काम हो, कोई भी काम हो, कोई भी मनोकामना हो, जो आप अर्जेंट में कोई तुरंत एक पूरी करवाना चाहते हो तो वो इस उपाय के ज़रिए से करा सकते हो। इस उपाय में आपका कोई पैसा भी नहीं ज़्यादा खर्च होने वाला, बस छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों को चाहिए होंगी जिनका इस्तेमाल करके आप अपना कोई भी एक काम एक दिन के अंदर सिद्ध करा सकते हो। तुरंत सिद्ध होगा जब आप एक बार ये कार्य कर लेंगे। तो मैं आपको सब कुछ बताऊंगी। बताने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो भक्तों, इस कार्य को करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपको ये कार्य गुप्त तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है। जितना समझ लो कि आप इसे गुप्त तरीके से करोगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा। और ये कार्य तब किया जाता है, हमने जब अर्जी लगा दी माता के आगे, अरदास भी लगा दी, सब कुछ लगा दिया, मनोकामना दुआ सब कुछ मांग लिया, लेकिन अभी तक भी हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। हमारे कई काम ऐसे रुके पड़े हैं जो अभी तक सफल नहीं होने में आ रहे। तो जब जाके आपको इस कार्य को करना चाहिए, जितनी बार समझ लो इस कार्य को करोगे उतनी बार ही आपके काम सिद्ध होंगे। तो ये जितनी बार आप करोगे उतनी बार आपके काम सिद्ध होंगे। एक बार करोगे एक काम सिद्ध होगा, दो बार करोगे दो काम सिद्ध होंगे। तो जो जो मेन मेन काम है, जो मेन मेन आपकी ज़िंदगी में जीवन में कोई भी ऐसे कार्य हैं जो आप कराना चाहते हो तो आपको ये कार्य ज़रूर कर लेना चाहिए। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से सुन लो, बारीकी से समझ लो कैसे कैसे इस कार्य को करना है, क्या क्या करना है, सब कुछ बताती हूँ। सबसे पहले नंबर पे आप लोगों को एक सफ़ेद कपड़ा ले लेना है, ठीक है। सफ़ेद कपड़ा आपको घर का इस्तेमाल नहीं करना है, सफ़ेद कपड़ा आपको दुकान से लेके आना है और वो भी प्लेन वाला, ऐसा वाला नहीं जिस पर डिज़ाइन हो या कुछ बना हुआ हो, वैसा नहीं चाहिए। बिल्कुल प्लेन वाइट कलर का सूती कपड़ा आपको दर्जी की दुकान पर मिल जाएगा, आप वहाँ से सफ़ेद कपड़ा लेकर आ जाना।
सफ़ेद कपड़ा ला के आपको उसे बैठ के अपने घर के मंदिर में कपड़े को बिछा देना है, ठीक है। मंदिर में बिछा दो या धरती पे बिछा दो, साफ़ सुथरी जगह पे आपको उसे बिछा देना है, पूरा खोल देना है। खोलने के बाद दूसरे नंबर पे आपको एक पान का पत्ता ले लेना है। पान का पत्ता आपको पान वाले की दुकान पे मिल जाएगा और पान के पत्ते पे आपको पता क्या करना है, उस पे आपको केवल सुपारी सुपारी जो एक सुपारी होती है साबुत, उसको काट के तोड़ के उसके पीस आपको पान के पत्ते पे रखवा लेने हैं पान वाले से, जब आप पान का पत्ता लेने जाएंगे, ठीक है। ये आपको चाहिए होगा इस कार्य के लिए। तीसरी चीज़ आपको एक ले लेना है पीले कलर का साबुत फ्रेश नींबू, ठीक है, ताज़ा नींबू एक ले लेना है। चौथी चीज़ में आपको एक ले लेना है बूंदी का लड्डू। बूंदी का लड्डू आप लोगों को रंग बिरंगी जो बूंदी होती है, हरी, संतरी, अलग अलग तरह की जो बूंदी होती है, वही बूंदी का लड्डू आपको एक ले लेना है। और चौथी चीज़ में आप लोगों को एक लेना है सेंट की शीशी। सेंट की शीशी कह लो, चाहे उसे इत्र कह लो, इत्र हो, सेंट की शीशी हो, कुछ भी हो, दोनों एक ही चीज़ होती है। तो आप इत्र बोलोगे इत्र भी मिल जाएगा, सेंट की शीशी बोलोगे वो भी आपको वही मिलेगा। तो इसीलिए आपको एक सेंट की शीशी ले लेनी है। अब आपको करना क्या है, जो सफ़ेद कपड़ा आपने बिछाया है उस सफ़ेद कपड़े पर सबसे पहले गंगा जल की छींटे मारो, ठीक है। गंगा जल की छींटे मार के आपको सबसे पहले उसके ऊपर ये जो आपने सेंट की शीशी ली है, ये सेंट की शीशी आपको चारों तरफ गोल धारा बना के थोड़ी थोड़ी पूरे कपड़े पे सारी इसको डाल देना है, ठीक है। डाल के इसका जो वो इसकी जो बोतल बचेगी इसको फेंक देना। बाकी ये जो सेंट की शीशी का सारा अंदर का आपको सेंट उस पर कपड़े पे लगा देना है। लगाने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको पान का पत्ता रखना है सुपारी के समेत, मतलब सुपारी इसके ऊपर होनी चाहिए, पान का पत्ता रखना है। उसके बाद आपको एक नींबू रखना है। फिर उसके बाद आपको एक लड्डू जो आपने लिया है बूंदी का, उस लड्डू में आपको दो लौंग लगानी है साबुत फूल वाली, ठीक है। इसका याद रखना कि लौंग लगा के ही आपको लड्डू को रखना है। लौंग लगा के आपको लड्डू को रुमाल के ऊपर रख देना है। रखने के बाद क्या करना है, उस रुमाल को आपको कस की गांठ लगा के बांध देनी है, ठीक है। और सबसे पहले आपको एक कार्य और करना पड़ेगा, आपको अपना जो भी काम कराना है, जो आप सबसे पहले कराना चाहते हैं, तो अपने एक काम के बारे में छोटी सी पर्ची पे लिख देना, ठीक है। सफ़ेद कागज़ हो, उस पर्ची पे आपको लिख देना है, अपना कार्य बता देना है। माँ काली का नाम लिखना सबसे पहले, जय माँ काली। फिर उसके बाद अपना काम लिखना कि कौन सा काम है, क्या सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं या बिजनेस करना चाहते हैं या किसी से मन चाहा विवाह करना चाहते हैं, कुछ भी मतलब जो आप करवाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको थोड़े से मेन मेन शब्द जो है वो कागज़ पे लिख देने हैं और लिख के।
लास्ट में आपको लिख देना है, हे माँ काली भवानी मेरा कार्य सिद्ध करो, ठीक है। इतना लिख देना लास्ट में। जब आप अपना सब चीज़ लिख दोगे लास्ट में ये नीचे लिख देना। उसके बाद उस पर्ची को फोल्ड कर लेना, ठीक है। फोल्ड करके उसको आपको इसी के साथ रख देना है, जो पान का पत्ता और ये नींबू और ये लड्डू जो आपने लिए, इसी के साथ पर्ची को रख देना है। और पर्ची को रखने के बाद आपको सफ़ेद कपड़े पे तिलक लगा लेना है, ठीक है। किसका? हल्दी का तिलक। हल्दी का तिलक चारों कोनों में, जैसे सफ़ेद कपड़ा आपने बिछा रखा है तो चारों कोनों में हल्दी का तिलक लगा लेना। अगर गीली हल्दी है तो गीली का लगा लो, सूखी है तो सूखी भी आप सूखी का भी तिलक लगा सकते हो। तिलक लगाने के बाद उसको चारों कोनों पे से आपको बांध देना है। जैसे एक कोना पकड़ के और उसके सामने वाला कोना लेके उसे बांध दिया, फिर तीसरा कोना पकड़ा, फिर चौथे कोने को पकड़ के बांध दिया। इस तरीके से बांध के चुपचाप से आपको जाना है। कहाँ जाना है? चुपचाप से आपको जाना है चौराहे पे। अगर आपके आसपास में चौराहा नहीं है तो कोई शमशान घाट हो, वहाँ भी आप कर सकते हैं। शमशान घाट के बाहर आपको रख देना है इस कार्य को, मतलब जो कार्य लेके जा रहे हैं आप, इसको आपको शमशान घाट के बाहर रखना है, अंदर नहीं जाना है, बाहर ही रखना है। और रख के सीधा हाथ जोड़ के आपको सीधा अपने घर आना है, कहीं नहीं जाना इधर उधर, ठीक है। यदि आप इस कार्य को करते हैं तो समझ लो कि जो भी आपका काम होगा वो तुरंत सिद्ध होगा, चाहे कैसा भी काम हो, जो काम आप कराना चाहते हैं तो वो आपका तुरंत ही पूरा हो जाएगा, उसी दिन में हो जाएगा जिस दिन आप इस कार्य को करोगे। इसका कोई समय नहीं है, कभी भी कर सकते हो, ठीक है। और ना इसका कोई दिन है, कोई भी दिन आप इसे कर सकते हो। तो जल्दी से ये कार्य जितनी बार आप करोगे उतनी बार आपके सभी काम सिद्ध होंगे माँ काली की कृपा से। तो अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आप लोगों का परिवार। जय माँ काली, ओम नमः शिवाय।